बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। PHY-404 modern physics 2 के सिलसिले में आज हमारा लेक्चर होगा Zeeman effect. Semester 4 BS physics के लिए ये लेक्चर रिकॉर्ड किया जा रहा है। Zeeman effect में हम splitting of spectrum lines in magnetic field के बारे में बात करेंगे। मैं हूं आपका tutor doctor Shakeel Ahmad Khan. Zeeman effect क्या है? फिजिक्स और एस्ट्रोनॉमी में spectral lines और स्पेक्ट्रम का बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जब हम spectral lines की बात करते हैं तो ये असल में वो इमिशन होती है that is recorded with the help of spectrometer in terms of wave number, wavelength या फ्रीक्वेंसी, जब हायर एनर्जी ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन जंप करके लोअर एनर्जी ऑर्बिट की तरफ जाता है। या हम ये कह सकते हैं कि जब सिस्टम हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट्स की तरफ जाता है और उस दौरान में जो इमिशन ऑफ फोटॉन होती है उन फोटॉन की वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी को नोट करना असल में spectral lines को नोट करना है और इस तरीके से हम स्पेक्ट्रम को बनाते हैं। बेसिकली हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब हम किसी स्पेक्ट्रम को नोट करते हैं, यानी अगर हमारे पास एक लाइट सोर्स हो उसको हम मैग्नेटिक फील्ड के बगैर रखें तो जो लाइंस वो शो कर रहा होता है, जब हम उसी सोर्स को मैग्नेटिक फील्ड में रखें जो कि वीक फील्ड होना चाहिए, तो उस सूरत में वो स्टैटिक मैग्नेटिक फील्ड उन लाइंस को स्प्लिट कर देता है इनटू मल्टीपल लाइंस। ये फिनोमिना ज़ीमन ने 1896 में सबसे पहले ऑब्जर्व किया था। ज़ीमन एक जर्मन साइंटिस्ट फिजिसिस्ट था और उसने सोडियम की येलो डी लाइंस को स्टडी करते हुए मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट ऑब्जर्व किया। इस इफेक्ट की वजह से उसको 1902 में नोबेल प्राइज भी मिला जो उसने लॉरेंस के साथ शेयर किया था, due to the explanation and the observation of Zeeman effect. अब चूंकि फोटॉन जो इमिट होते हैं वो न्यूट्रल कंसीडर होते हैं, तो मैग्नेटिक फील्ड का उन पर इफेक्ट, उनकी वेवलेंथ में चेंज होना या उनके स्पेक्ट्रम का स्प्लिट होना, ये एक अननेचुरल सी बात लगती थी। लेकिन फिर लॉरेंस ने इस zeeman effect को थ्योरेटिकली एक्सप्लेन करने की कोशिश की। उसने क्लासिकल थ्योरीज का इस्तेमाल करते हुए इसको एक्सप्लेन किया। अब क्लासिकल थ्योरी 1900 की रेंज में उस वक्त एग्जिस्टिंग थ्योरीज थी, तो उस बेस पर जब उसने उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की तो उसने प्रिडिक्ट किया कि जब एटॉमिक स्पीशीज को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उससे निकलने वाले फोटॉन या जो एमिशन होती है दैट बिकम पोलराइज्ड। और उसने प्रिडिक्ट किया कि ये पोलराइजेशन सर्कुलर पोलराइजेशन होती है कि when we are viewing the light parallel to the magnetic field, लेकिन जब हम मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर उसको व्यू करते हैं तो वो लाइट हमें प्लेन पोलराइज्ड नजर आती है। पोलराइजेशन की डिफरेंट ओरिएंटेशंस की वजह से हमारे पास जो एनर्जीज हैं वो चेंज हो जाती हैं, जिस वजह से हमारे पास मुख्तलिफ डायरेक्शन में मुख्तलिफ एनर्जीज की वैल्यूज हासिल होती हैं, जिसकी वजह से वो स्पेक्ट्रम स्प्लिट हो जाता है। फिर जीमन ने इसको एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई भी किया और उसने एक रिलेशन ड्राइव किया on the basis of Lorentz explanation, जिसमें उसने वेव नंबर का इस्तेमाल किया। अब देखा जाए तो वेव नंबर स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर बहुत अहम पैरामीटर होता है, जबकि हम वेव नंबर की बजाय आमतौर पे डेली लाइफ में वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन स्पेक्ट्रोस्कोपी में जब हम स्पेक्ट्रम को बयान करते हैं तो वो in terms of wave number बयान करते हैं। अब अगर देखा जाए तो हमारे पास zeeman effect के दौरान एक सिंगल वेवलेंथ या एक रेडिएशन जिसका एक पर्टिकुलर वेवलेंथ होगी वो होगी due to transition from higher energy state to low energy state, और उस वजह से जो फोटोन इमिट होता है वो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ का होगा और उसकी एक खास फ्रीक्वेंसी होगी, ना उससे कम ना उससे ज्यादा। लेकिन जब हम उसको ऑब्जर्व करते हैं विद लो रेजोल्यूशन स्पेक्ट्रोमीटर तो हमें ये वेवलेंथ एक्सपेंड होती हुई नजर आती है इन टर्म्स ऑफ, हम इसको टर्म यूज करेंगे कि ब्रॉडन हो जाती है। मतलब ये जो लाइन थी वो अब हमारे पास थिक लाइन की सूरत इख्तियार कर लेती है। अगर हम इसको इस न्यूमेरिकल वैल्यूज की सूरत में बयान करना चाहें, हम सपोज कर लें कि ये हमारे पास वेवलेंथ 490 नैनोमीटर को रिप्रेजेंट अगर कर रही है तो ये हमारे पास अब जब मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया और हम उसको लो रेजोल्यूशन के अंदर देख रहे हैं तो यहाँ पे ये फ्रॉम 485 टू 495 नैनोमीटर के दरमियान फैली हुई नजर आती है। इसका मतलब अब ये ब्रॉड हो चुकी है। अब इसकी ब्रॉडनिंग को आ, सबसे पहले जीमेन ने इसको ब्रॉडनिंग ही कहा था, लेकिन जब इसको हाई रेजोल्यूशन स्पेक्ट्रोमीटर की मदद से ऑब्जर्व किया गया तो पता चला कि ये असल में सिंगल लाइन ब्रॉड नहीं हुई, बल्कि ये थ्री डिफरेंट लाइंस हैं। इसमें एक तो हमारे पास वो सेंट्रल लाइन ही है जो कि इस जगह पे हमारे पास सिंगल लाइन की सूरत में जाहिर हो रही है, और उसके लेफ्ट और राइट पर यानी उससे सर्टन वेवलेंथ ज्यादा और उतनी ही वेवलेंथ कम पर एक और हमें वेवलेंथ हासिल हो रही है, या एक और रेडिएशन फोटोन हासिल हो रहे हैं जिसका एक खास वेवलेंथ वेव नंबर है, जिसका सेंट्रल फोटोन से वेव नंबर का डिफरेंस दोनों तरफ बराबर है। तो इस तरीके से हमारे पास इक्वी डिस्टेंस दो लाइंस हासिल हो रही हैं। उसने इस आ, जो डिफरेंस पैदा हो रहा है between two consecutive wave two consecutive lines, उसको वेव नंबर की सूरत में बयान किया कि वेव नंबर में जो डिफरेंस होगा that will be equal to E H over four N M C square, where E is the electronic charge, H is the magnetic field, N is the principal quantum number, M is the mass of the electron and C is the velocity of light. और ये फार्मूला हमारे पास गॉसियन सिस्टम में ड्राइव किया गया, मींस इसके अंदर सीजीएस सिस्टम यानी सेंटीमीटर, ग्राम और सेंटीमीटर पर सेकंड वाले यूनिट को इस्तेमाल किया गया। तो ये हमारे पास डेल्टा न्यू की वैल्यू है। यहाँ पे न्यू असल में टू पाई बाई लैम्डा को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो वेव नंबर है that have unit per centimetre, और हम ये कह सकते हैं कि it is reciprocal of wavelength with multiple of two pi. अब जो पैटर्न ऑब्जर्व किया जा रहा है उसकी कुछ करैक्टरिस्टिक्स कुछ इस तरह कही जा सकती हैं। The pattern and amount of splitting are signature that magnetic field is present and proportional to its strength. जो हमारे पास पैटर्न बन रहा है उसके अंदर जो splitting हो रही है वो मैग्नेटिक फील्ड की मौजूदगी का को जाहिर कर रही है, और ये जो splitting है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है strength of the magnetic field पर। लेकिन ये ज़हन में रखना चाहिए कि ये जो हमारे पास Zeeman effect है that is observed under the application of weak magnetic field. Strong magnetic field की सूरत में ये ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन हमारे पास चेंज हो जाती है, जिसको हम आगे जाके पढ़ेंगे।
इसके बाद the splitting is associated with what is called the orbital angular momentum quantum number L of the atomic level. यानी ये जो splitting होगी इसको अगर हम क्वांटम थ्योरी की मदद से एक्सप्लेन करना चाहें तो हम कह सकेंगे कि ये ऑर्बिटल क्वांटम नंबर पे बेस करती है या ऑर्बिटल क्वांटम नंबर की वजह से ये splitting हो रही है। इसको आगे जाके हम अभी देखेंगे। इसके अलावा क्वांटम नंबर, इस ऑर्बिटल क्वांटम नंबर की कोई भी नॉन नेगेटिव वैल्यू हो सकती है from zero to n minus one where n is the principal quantum number. इसके अलावा the number of splits in levels can be two L plus one. हम ये भी कह सकते हैं कि it is analogous to Stark effect. Stark effect basically the separation of the splitting of lines in the presence of electric field होता है। ये बिल्कुल वैसा ही फिनोमिना नजर आता है। अब जो splitting होती है उसमें अगर आप, हमने जैसे पहले बात की कि ये वेव नंबर की सूरत में बयान की जा रही है, यानी हम nu is equal to two pi over lambda की सूरत में, न्यू की सूरत में हम स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर बयान करते हैं। और यहाँ पे ये जो तीन लाइन हासिल हो रही हैं ये इस लाइन से कम इंटेंस होती हैं, तीनों की इंडिविजुअल इंटेंसिटी कम होती है, लेकिन इसमें जो अहम बात है कि तीनों की इंटेंसिटी यूनिफॉर्म होती है, बिल्कुल एक जैसी इंटेंसिटी होती है, which is lesser than the actual line. अब splitting ऑफ स्पेक्ट्रम के अंदर orbital angular momentum quantum number के किरदार को समझने के लिए हम पहले देखते हैं कि अगर हम एक डायपोल को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर क्या इफेक्ट होता है। फर्ज करें कि हमारे पास एक मैग्नेटिक फील्ड बी है जिसको यहाँ पे अलोंग अपवर्ड डायरेक्शन शो किया गया है, उसकी डायरेक्शन है, और एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है around the nucleus in a circular orbit like this one. अब अगर ये इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होगा इन ए मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में, तो उस सूरत में इसकी वजह से एक मैग्नेटिक मोमेंट भी प्रोड्यूस करेगा, because electron is a charge particle and when a charge particle is moving in a circular orbit it will produce a certain magnetic moment, और वो मैग्नेटिक मोमेंट परपेंडिकुलर होता है उस सरफेस के जो वो स्पैन कर रहा होता है या उस लूप के परपेंडिकुलर होता है जिसमें वो चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन होगी। अब ये मैग्नेटिक मोमेंट अगर किसी magnetic external magnetic field B में रखा जाए तो उस सूरत में ये मैग्नेटिक फील्ड इस डायपोल मोमेंट को अपनी तरफ ओरिएंट करने की कोशिश करेगा। अब अगर ये अपनी तरफ इसको ओरिएंट करने की कोशिश करेगा और लाजमी तौर पे जब आ, इस पर वो कुछ वर्क करेगा।
और वो वर्क उसमें as a potential energy store हो जाता है। तो we can say that if an atom is placed in an external magnetic field B that points along the z axis, then B will create a torque on a magnetic dipole moment of the electron and will orient it along the z axis. अब जब वो z axis की तरफ उसको ओरिएंट करने की कोशिश करेगा तो वो उस पर वर्क करेगा और वर्क उसमें पोटेंशियल एनर्जी के तौर पे स्टोर हो जाएगा और वो पोटेंशियल एनर्जी हम U is equal to minus mu dot B की सूरत में लिख सकते हैं। अब ये जाहिर करता है कि जब भी हम किसी, अ, इमिटिंग, इमिटिंग स्पीशी को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो वहां पे जो उसके मैग्नेटिक मोमेंट्स होते हैं they are forced to orient in the direction of B, और चूंकि वहां पर different orientation of magnetic moments होती हैं और वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, अ, जो हमारे पास टॉर्क पैदा होगा वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा होगा, तो लाजमी तौर पे हर ओरिएंटेशन अलोंग बी जाने के लिए उस पर डिफरेंट वर्क होगा और डिफरेंट वर्क की सूरत में उसकी पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज आएगी वो भी डिफरेंट आएगी और यही वजह बनेगी किसी एक सिंगल, अ, शेल के अंदर मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉन मुख्तलिफ तरीके से, अ, या मुख्तलिफ एटम मुख्तलिफ डायरेक्शंस में होने की वजह से हमारे पास जो इमिशन होगी वो भी डिफर करेगी, यानी उसकी जो, अ, अमाउंट ऑफ पोटेंशियल एनर्जी जो चेंज आ रही है उस वजह से हमारे पास एक सिंगल लेवल की बजाय वो मल्टीपल लेवल्स में तकसीम हो जाती है। हम इसको स्कीमेटिकली इस तरह देख सकते हैं कि फर्ज करें कि हमारे पास n is equal to 1 है और we know that there will be L is equal to 0 only and there is only one orbital which is 1s orbital। और अगर हम n is equal to 2 के लिए देखें तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन होंगी, एक उसमें L is equal to 0 के लिए जिसको हम 2s का नाम देंगे और एक हमारे पास L is equal to 1 के लिए होगी जिसको हम 2p का नाम देंगे। अल्टीमेटली इसी तरह हमारे पास n is equal to 3 के लिए L is equal to 0, L is equal to 1 और L is equal to हमारे पास 3s, 3p और 3d ऑर्बिटल्स हो सकते हैं जिनके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स डिफर कर सकते हैं और ये हम, आ, आ, पिछले लेक्चर्स में देख चुके हैं। अब अगर देखा जाए तो हम सिंपल केस में देखते हैं कि हमारे पास जो p ऑर्बिटल है it has 3 different orientation. आमतौर पे हम x ओरिएंटेशन, y ओरिएंटेशन और z ओरिएंटेशन की बात करते हैं। लाजमी तौर पे अगर हम इस p ऑर्बिटल, अ, को मैग्नेटिक फील्ड में लेके जाएंगे तो उस सूरत में x ओरिएंटेशन के अलोंग जो, अ, हमारे पास ऑर्बिटल होगा it, uh, उसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो भी अलोंग एक्स एक्सिस होगा। और जब हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो उस सूरत में ये इस डायरेक्शन में जब मूव करेगा तो डिफरेंट एंगल के साथ मूव करेगा और डिफरेंट एंगल होने की वजह से अल्टीमेटली इसकी पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज आएगी वो कुछ और होगी एज कंपेयर टू कि जो हमारे पास वाई डायरेक्शन में एक मैग्नेटिक सॉरी वाई डायरेक्शन में जो ओरिएंटेशन होगी ऑर्बिटल की, वो उसकी जब रोटेशन होगी टूवर्ड्स बी तो वो कुछ और मैग्नेटिक उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कुछ डिफर करेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम ओरिएंटेशन, तमाम ऑर्बिटल्स डिफरेंट पोटेंशियल एनर्जी में चेंज का बायस बनेगी। इट मींस कि जितनी तरह की ओरिएंटेशन होगी वहां पे उतने ही हमारे पास splitting भी लेवल की मुमकिन होगी और वो लेवल की splitting की वजह से जब डाउन नीचे वाले लेवल में ट्रांजिशन होगी तो वहां पे भी हमें मुख्तलिफ ऑर्बिटल्स की splitting की वजह से मुख्तलिफ spectral lines हासिल होती जाएंगी। तो इस तरीके से हमारे पास स्कीमेटिकली हम देख देख सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड में रखने की वजह से जो हमारे पास एल की splitting हो रही है वो वाज़ेह तौर पे हमें नजर आ जाती है स्पेक्ट्रम। अब हम यहां से देख सकते हैं कि splitting होती क्यों है। तो every electron contain its own magnetic dipole moment mu that point in some direction. जैसे अभी हमने कहा कि पी ऑर्बिटल हमारे पास p x, p y, p z orbitals हो सकते हैं, जिस आ, जैसे हम टू पी और थ्री पी की बात कर रहे होते हैं तो उसके अंदर हर ऑर्बिटल की एक अपनी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन हो सकती है। और when placed in the magnetic field, the torque act on mu must do a work to orient that electrons mu, यानी उसके मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट को ओरिएंट करने के लिए उसको एक खास टॉर्क की जरूरत पड़ेगी along the same direction as the magnetic field lines. Any two electrons cloud with mu that have different orientation will require different amount of work to rotate it. मतलब कि हम जितने भी हमारे पास ओरिएंटेशन होंगी, मैग्नेटिक मोमेंट्स होंगे, उनको बी के अलोंग ओरिएंट करने के लिए हमें डिफरेंट अमाउंट ऑफ वर्क की जरूरत पेश आएगी, जिसकी वजह से उनकी टोटल एनर्जी में डिफरेंट चेंज आ जाती है, जिसकी वजह से वो डिफरेंट लेवल्स में स्प्लिट हो जाते हैं, यानी जो एनर्जी इमिशन होगी।
डिफरेंट होगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे हम हाइड्रोजन के अंदर बात कर लें कि when external magnetic field is applied sharp spectral line like n is equal to 3 to 2 transition of hydrogen split into multiple closely spaced line. यानी अगर हम बगैर फील्ड के देखें तो हमें सिर्फ एक लाइन नजर आती है जो कि n पर बेस करती है, यानी n is equal to three to n is equal to two transition की लाइन होगी। लेकिन जब हम उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो ये हमारे पास मल्टीपल लाइंस की शक्ल इख्तियार कर लेती है, और जब वो मल्टीपल लाइंस होती हैं तो वो n is equal to three से n is equal to two के डिफरेंट M L quantum number वाले लेवल्स की तरफ ट्रांसफर हो रही होती हैं। मिसाल के तौर पे जब n is equal to two होगा तो उस सूरत में L की वैल्यू ज़ीरो, L की वैल्यू वन होगी, और इस सूरत में जब L की वैल्यू वन होगी तो एम एल की वैल्यू वन, ज़ीरो या माइनस वन हो सकती है। तो इस सूरत में ये हमारे पास तीन लेवल्स में स्प्लिट हो जाता है, क्योंकि हमारे पास जो पी ऑर्बिटल है उसकी तीन ओरिएंटेशन हो सकती हैं। इसी तरह हमारे पास अगर डी ऑर्बिटल है उसके अंदर पांच ओरिएंटेशन हो सकती हैं, फाइव डिफरेंट डायरेक्शंस में उनकी लूप्स हो सकती हैं। तो ऐसी सूरत में हमारे पास आ, ये पांच स्प्लिट, पांच लेवल्स में ये डी ऑर्बिटल शिफ्ट हो जाएगा। अब चूंकि डी से पी की तरफ ट्रांजिशन हो रही है तो इसमें ये हमारे पास ट्रांजिशन नजर आ रही है। लेकिन कुछ ऐसी ट्रांजिशन है जो यहाँ पे शो नहीं की गई, जैसे यहां से जिसमें एम एल की वैल्यू वन से यहां पे कोई भी ट्रांजिशन शो नहीं की गई, सिर्फ ये दो ट्रांजिशन शो की गई हैं जो यहां पे आ रही हैं और यहां पे आ रही हैं, लेकिन ये तीसरी ट्रांजिशन शो नहीं की गई। उसकी वजह यह है कि ये तमाम ट्रांजिशन को सिलेक्शन रूल्स को फॉलो करना होगा। अब यहां पे अगर गौर करें कि जो एम एल की वैल्यू है that can not be greater than one, लेकिन डिफरेंस उनका वन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन यहां पे अगर आप देखें तो इसमें एम एल की वैल्यू वन है, यहाँ पे एम एल की वैल्यू माइनस वन है। जब हम इन दोनों का डिफरेंस लेंगे तो एम एल की वैल्यू वन माइनस माइनस वन यानी डिफरेंस हमारे पास टू आ जाएगा, which is not correct for according to selection rules. तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये हमारे पास फॉरबिडन ट्रांजिशन है। तो ओनली अलाउड ट्रांजिशन होगी जिसकी वजह से हमें यहाँ पे तीन ट्रांजिशन नजर आती, लाइंस नजर आती हैं इन दी स्पेक्ट्रम।
जब हम quantum mechanics अप्लाई करते हैं on to the splitted spectrum, तो उस सूरत में हम देखते हैं कि J, which is the total quantum number, is the sum of orbital quantum number and spin quantum number, और अल्टीमेटली L और S का डिस्क्रीट होने का मतलब ये होगा कि J will also have discrete values. We can write it as J is equal to square root of J into J plus 1 under root, uh, into H cut. तो इस तरीके से हमारे पास ये जो फार्मूला बनता है ये बयान करता है कि J can have discrete values. Example के तौर पे हम लेते हैं कि हम थ्री पी थ्री हाफ, ये हमारे पास एक स्पेक्ट्रोस्कोपिक नोटेशन है जिसमें हम, आ, स्पेक्ट्रोस्कोपिक टर्म को बयान करते हैं, जिसमें n यहाँ पे 3 से रिप्रेजेंट कर रहा है और ये हमारे पास J टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है थ्री बाई टू। तो इसका मतलब ये होगा कि J will be equal to, uh, three by two into three by two plus one square root और h cut. जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास डिस्क्रीट वैल्यूज हासिल होती हैं। अब जिस तरह L के करस्पॉन्डिंग हमारे पास एम एल की वैल्यूज होती हैं, बिल्कुल इसी तरह J के करस्पॉन्डिंग हम एम जे को डिफाइन करते हैं। अब चूंकि एम जे की वैल्यू थ्री बाई टू है तो, आ, सॉरी J की वैल्यू चूंकि थ्री बाई टू हम ले रहे हैं तो उस सूरत में एम जे हमारे पास माइनस थ्री बाई टू से प्लस थ्री बाई टू के दरमियान सारी वैल्यूज होंगी विद डिफरेंस ऑफ यूनिट। मतलब माइनस थ्री बाई टू उसकी, अ, पहली वैल्यू होगी, इसमें हम एक ऐड करेंगे तो हमारे पास ये वन बाई टू माइनस के साथ आ जाएगा, उसमें हम एक ऐड करेंगे तो it will, uh, get the plus one by two number, और इसमें अगर हम एक ऐड करेंगे तो ये प्लस थ्री बाई टू बन जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास ये चार डिफरेंट ओरिएंटेशंस या चार डिफरेंट वैल्यूज हासिल हो रही हैं जो कि डिस्क्रीट वैल्यूज होंगी। तो इट मींस कि हमारे पास जो स्पेक्ट्रल होगा, स्पेक्ट्रल लाइंस होगी, वो इन चार हिस्सों में डिवाइड होंगी। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास यहां पर डिस्क्रीटनेस प्रिवेल करती है। यह था हमारे पास Zeeman effect, जिसमें हमने देखा कि स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट स्प्लिट हो जाती हैं या स्पेक्ट्रल लाइंस स्प्लिट हो जाती हैं in the presence of weak magnetic field, और इसमें हमने कॉजेज देखी और फिर हमने उसका, अ, क्वांटम मैकेनिकल ऑपरेशन देखा जिससे हमें उसकी डिस्क्रीटनेस ऑफ लाइंस का पता चलता है। होप आप लोगों को ये लेक्चर समझ आ गया होगा। अगर किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके क्वेश्चन लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी उसका आंसर कर सकूं। अगले लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज।